बच्चों से गुलजार रहने वाला भीखना पहारी का ये कोचिंग संस्थान अब जो है वो सुनसान पड़ा हुआ है पिछले कई दिनों से तमाम कोचिंग संस्थानों में ताला लगा हुआ है इसका सबसे बड़ा कारण है कि शहर में कोचिंग सेंट्रों की जाज तेज है इस दोरान शहर के कई नामचीन कोचिंग संस्थान भी अपने कलास बंद कर दिये है दियेम दोरा तयार जाज कमिटी हर कोचिंग में कुछ न कुछ कमी देख रही है और उन्हें नोटिस दे रही है फिलाल हमारी जो मौझूदी है वो भीखना पहारी में है तस्वीरों के मादियम से आप देख सकते हैं कि जो पीछे है वो खांसर का कलास चलता है आप देख सकते हैं कि जो पूरा एरिया है इसमें खांसर की जादा कोचिंग कलासे जो है यहीं पर चलती है और इस्थिती यह है कि अभी फिलाल पिछले चार दिनों से इसमें टाला लगा हुआ है कहाई यह जा रहा है कि आने वाले सुमवार से जो है वो एक बार फीर से इस अंसफाद बच्चों से गुल्यार होगा हाला कि इस पर अभी अधिकारिक रूप से पूश्टी नहीं है लेकिन आसपास के लोग यह कह रहे हैं कि हो सकता है कि स्वमवार से क्लासे फिर से शुरू हो जाए हमाँ चाहत कुछ बच्छे भी हैं जो खांसर के पास परहाई करते हैं कि इस चीज़ की तयारी करते हैं वह अभी क्लासे बंद हैं क्या कहा गया है कहा नोटीस अभी नहीं आया है कि लास एप पर नोट नोटीस दिया गया है कि कलास चालू होगा तो मैसेज कर दिया जाएगा पढ़ाई पर क्या डिस्टार्ब हो रहा होगा कुछ पर हो रहा है आने वाले समय में कुछ परिक्षायं भी होने वाली हैं एक दो महीने के अंदर अभी मेरा तो नहीं है और भी हमारे साथ कुछ लोग हैं जो इस बारे में बाचित करें तो आप देख सकते हैं कि जो फिलह सरी हैं यहां ज्यानगींदु जीएस अकेडमी है और सभी कोचिंग संस्थानों में पटना के जितने भी कोचिंग संस्थान हैं सबते जो है वो डीम दोरा तयार जाज कमिटी हर कोचिंग में कुछ न कुछ कमी देख रही है और उन्हें नोटिस जारी कर रही है जाज परिक्षा 30 सितंबर को होगी इस दौरान बीपीएस के कई कोचिंग बंद हो गया खांसर के कोचिंग में पढ़ने वाले स्टुडेंट्स परिशान हैं परिशान स्टुडेंट्स का कहना है कि एक जाम सिर पर है और ऐसे में अगर ज्यादा दिनों तक कोचिंग बंद होती ह और ऑनलाइन क्लासिस भी फिलहाल नहीं चल रही है ऐसे में उनके पढ़ाई को काफी नुकसान होगा और फिलहाल मौजुद्धा तस्वीर यही कहती है कि जाच अव्यान से जो तमाम पटना के नाम चीन कोचिंग संस्थान है उन्होंने बंद कर दिया है और इसमें खांसर का भी नाम शामिल है पटना से लोकल लेटिंग के लिए सच जाना नहीं है